ठीक है, तो Runge Kutta method for simultaneous first order equations, ये मैं बता रहा था आपको। इसमें एक की बजाय दो इक्वेशंस होंगे, दो डिफरेंशियल इक्वेशन First order के। फॉर्म क्या होगी उसकी, dy by d x equal to f one, d z by d x equal to f two, और एफ वन और F two x y z तीनों पे डिपेंड करेंगे। पिछले बार भी जब एक डिफरेंशियल इक्वेशन था तो एक इनिशियल कंडीशन दिया हुआ था, इस बार आपके पास दो डिफरेंशियल इक्वेशन है तो ऑब्वियसली दो इनिशियल कंडीशन देगा। तो dy by d x equal to f one, dy d z by d x equal to f two और y at x naught equal to y naught, z at x naught equal to z naught, क्योंकि y और z यहाँ पे डिपेंडेंट वेरिएबल है with respect to single independent variable that is x। Now हमें क्या करना है, सेम स्टार्ट कहाँ से करना है, x naught y naught z naught से, जो कि ऑलरेडी गिवन है क्वेश्चन में। के वन का फॉर्मूला आपको पता है, के वन का फॉर्मूला कहाँ से आया था,
यूलर।
यूलर से।
Euler's Method से, वेरी गुड। एल वन का फॉर्मूला भी Euler's Method से ही आएगा। फॉर्मूला के वन और एल वन में डिफरेंस क्या है, केवल फंक्शन का डिफरेंस है। क्यों? क्योंकि आपको अगर वाई वन की वैल्यू चाहिए तो वाई वन के लिए आपका फॉर्मूला क्या होता है, y one is equal to y naught plus k। जब हम Runge Kutta Method कर रहे थे लास्ट क्लास में, तो आपने देखा होगा y one is equal to y naught plus k लिया था, तो उसको मैंने फिक्स कर दिया है नोटेशंस के तौर पे। अब जब मैं यहाँ z z ले रहा हूं तो z one क्या निकलेगा, z naught plus L ले ले रहा हूं, एक अनदर मैंने एक अनदर पैरामीटर ले लिया L, तो z one is equal to z naught plus L है, y one is equal to y naught plus k है। तो y not की वैल्यू और z not की वैल्यू तो गिवन है, तुम्हें वैल्यू निकालनी है k और l की। और ये k क्या होता है आपको पता है, k is equal to one by six times of twice of k sorry one by six times of k one plus twice of k two plus twice of k three plus k four. इसी के same to same correspondingly L का फॉर्मूला भी हो जाएगा one by six times of L one plus twice of L two plus twice of L three plus L four। ठीक है, अभी K one K two K three K four और L one L two L three L four कैसे निकालना है, सेम प्रोसेस जो हमने Runge Kutta Method में किया था। Runge Kutta Method में आपके लिए के वन जो था वो निकला था Euler's Method से, जो था K one is equal to H into F one, H into F था उसमें एक्स वाई ही था केवल, लेकिन चूंकि यहाँ पे एफ वन जो है वो एक्स वाई जेड पे डिपेंड कर रहा है, इस वजह से यहाँ पे एफ वन के किसका फंक्शन हो गया x naught y naught z naught का।
ठीक है। इसी तरह L जो है वो भी वो भी क्या होगा, h into F two of x naught y naught z naught. तो ध्यान देने वाली बात है कि जब मैं y के लिए वैल्यू निकालने जा रहा हूं, मतलब y के लिए जब वैल्यू निकालूंगा तो y naught plus k, y naught already given है, k की वैल्यू निकालनी है। K की वैल्यू जानने के लिए आपको k one k two k three k four निकालना पड़ेगा। K one k two k three k four किसके फंक्शन है, वो फंक्शन ऑब्वियसली किसके होंगे, एफ वन के, क्योंकि y के करस्पॉन्डिंग फंक्शन जो है वो एफ वन है। तो आप देखोगे k one k two k three k four में जो भी फंक्शन है वो एफ वन है। K one equal to h F one, k two is equal to h F one, k three is equal to h F one, k four is equal to h F one. और जो z है वो किसके करस्पॉन्डिंग है, एफ टू के। तो इसीलिए यहाँ पर जब मैं z की वैल्यू निकाल रहा हूं, इसके लिए मैंने z one is equal to z naught plus L parameter लिया है, जो कि L आया है one by six times of L one plus twice of L two plus twice of L three plus L four. इसके लिए L one L two L three L four obviously किसके फंक्शन हो जाएंगे, F two F two F two, means L one is equal to h F two, L two is equal to h F two, L three is equal to h F two, L four is equal to F two h F two. Means formula जो आपका Runge Kutta Method में लास्ट टाइम मैंने कराया था सेम टू सेम है, बस डिफरेंस क्या है, यहाँ पे दो वेरिएबल्स मतलब फंक्शन दो हैं एफ वन एफ टू, तो उसके करस्पॉन्डली के वन और एल, के और एल दो अलग अलग पैरामीटर मुझे निकालने पड़ेंगे। अब अंदर भी सिमिलरली इस तरीके से चेंज होगा, x naught plus x naught y naught z naught हो गया क्योंकि तीन वेरिएबल्स हो गए यहाँ पे। इसी तरह के टू में क्या आ जाएगा, x naught plus h by two, y naught plus k one by two, z one z naught plus l one by two, क्योंकि यहाँ z भी है। तो इसका मतलब ये है कि आपको के टू निकालने के लिए आपको के वन और एल वन पता होना चाहिए। सिमिलरली के थ्री निकालने के लिए के टू और एल टू पता होना चाहिए, एंड के फोर निकालने के लिए के थ्री और एल थ्री पता होना चाहिए। ठीक है, जैसे आपका K one K two K three K four निकाल निकलता है, आप के निकाल सकते हो। के निकलते ही आपके पास why not के साथ ऐड करने पे वाई वन आ जाएगा। Similarly L one L two L three L four आप निकालते हो, फिर इसके बाद एल की वैल्यू निकल जाएगी। एल की वैल्यू निकलने के बाद आप जेड not के साथ इसको ऐड करोगे तो जेड वन की वैल्यू आ जाएगी। अब वाई वन निकल गया, जेड वन निकल गया, अगर आपको जेड टू निकालना है तो क्या करना पड़ेगा, जहां जहां x naught y naught z naught है ऊपर फॉर्मूले में, वहां पे क्या करना पड़ेगा, x one y one z one replace करना पड़ेगा, क्योंकि इस टाइम पे आप इस पोजीशन पे पहुंच चुके हो, क्योंकि आपको एक्स वन वाई वन और जेड वन की वैल्यू पता हो गई है। तो अब आप नेक्स्ट वैल्यू वाई टू और जेड टू निकाल सकते हो। ये फॉर्मूला क्लियर हुआ सभी को?
Yes sir.
Yes sir.
Okay good. तो चलो देखते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन आपको ये बताया था मैंने, dy by dx equal to y z plus x और dz by dx equal to x z plus y, given that y of zero equal to one, z of zero equal to minus one, for y of zero point two uh, and z of zero point two, ये वैल्यू आपको निकालनी है। Find the value of y at zero point two, z at zero point two. तो यहाँ पे आपने फंक्शन दे, देखा था डिफरेंशियल इक्वेशन पहले किस फॉर्म में था, dy by dx equal to f one, dz by dx equal to f two. तो यहाँ एफ वन क्या हुआ?
Y Z plus X sir.
Very good. F two क्या हुआ?
X Z X Z plus Y.
X not क्या हुआ?
Zero.
Zero sir.
Z naught,
One.
Z naught one है,
Minus one sir.
Correct,
Minus one.
Minus one.
Minus
इसीलिए why not skip किया मैंने। <laughs> चलो ठीक है, आपको मतलब इनिशियल चीजें पता लग गई, एक्स not, why not और जेड not ध्यान देना है। ये देखो ये किस फॉर्म में है, y of y naught equal to one, sorry y of y, y of y x naught equal to y naught होता है ना, z of x naught equal to z naught होता है। तो एक्स not की वैल्यू तो दोनों में जीरो दिखाई रहा है, why not की वैल्यू क्या आ जाएगी वन और जेड not की वैल्यू माइनस वन। कंपेयर कर लेना पिछले जो आपको फॉर्म बताया था, ठीक है। अब सिमिलरली अब क्या करोगे आप, एफ वन निकालोगे, सॉरी के वन, क्योंकि आपको क्या निकालना है, ओहो एक और चीज, आपको वैल्यू किस पे निकालनी है, y at zero point two. यहाँ पर h उसने गिवन नहीं दिया हुआ है, तो एक काम कर सकते हो तुम h equal to zero point two भी ले सकते हो direct. H equal to zero point two निकालोगे लोगे तो डायरेक्टली जो तुम वाई वन निकालोगे वही तुम्हारा डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे उसने थोड़ा सा लेंथी प्रोसेस किया है, h equal to answer accurate लाने के लिए h equal to उसने क्या लिया है zero point one. H equal to zero point one ले रहा हूं तो सिंपल सी बात है, मुझे कितने स्टेप करने पड़ेंगे,
two.
Two sir.
दो स्टेप करना, मतलब मुझे क्या निकालना पड़ेगा वाई टू और वाई टू और जेड टू निकालना पड़ेगा।
दो।
तो वाई टू का क्या फॉर्मूला होता है,
Y one plus K,
और Z to, हाँ Z to के लिए
One plus K. Z one plus L.
Z one plus L.
Z one plus L.
Z one plus L. तो प्रेजेंटली आपके पास y one और z one की वैल्यू नहीं है, तो आप y to नहीं निकाल सकते हो। तो इसका मतलब आपको y one और z one निकालना पड़ेगा। y one के लिए क्या फॉर्मूला बन जाएगा फिर?
Y naught plus K.
y naught plus k। तो y not की वैल्यू तो पता है आपको वन है। अब आपको क्या निकालना है? k। k की वैल्यू के लिए आपको पता है one by six times of k one plus twice of k two plus twice of k three plus k four है। अब उसके लिए आपको k one k two k three k four निकालना पड़ेगा। और के वन जो है वो के वन की वैल्यू जो है वो एफ वन के से निकल जाएगी, और साथ ही साथ के टू की जब आप वैल्यू निकालोगे तो आपको एल वन की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि फंक्शन जो है वो एक्स वाई जेड तीनों पे डिपेंड कर रहा है। तो इसलिए आपको जो एल वन भी निकालना पड़ेगा, जिसकी हेल्प से आप L one L two L three L L four के आप से एल निकालोगे, हेल्प से एल निकालोगे, एल के साथ जब आप जेड नोट को ऐड करोगे तो आपके पास जेड वन आ जाएगा। तो चलो प्रोसेस शुरू करते हैं। ये स्केलेटन बताया मैंने किस के जिस किस तरीके से आप करना है। अब के वन की वैल्यू क्या है, कैसे निकलेगी? K one is equal to F one of x y z. तो F one of x naught y naught z naught होगा, क्योंकि मैं वाई वन निकालने जा रहा हूं तो x naught y naught z naught लूंगा। F one of x naught y naught z naught, F of F one क्या है? वाई जेड प्लस एक्स, तो ये क्या आ जाएगा? Y naught z naught plus x naught. तो why not की वैल्यू क्या है? वन, जेड not की वैल्यू माइनस वन और एक्स not की वैल्यू जीरो। तो ये आ जाएगा one minus one plus zero multiply by h जो कि जीरो पॉइंट वन है। तो ये कंप्लीट सॉल्यूशन क्या दे देगा? के वन। के वन की वैल्यू क्या आएगी? Minus zero point one. Similarly L one निकालोगे, एल वन का formula same to same K one जैसा होता है, बस फंक्शन डिफरेंस रहता है। के वन में एफ वन है, एल टू में एल वन में एफ टू है। एफ टू भी वही same, F B F one F two function same के है, मतलब x naught y naught z naught हो या फिर x naught plus h by two y naught plus k one by two z naught plus L one by two, variables same variables के फंक्शन है। तो एफ ऑफ टू क्या आ जाएगा, एफ टू क्या है यहाँ पे एक्स जेड प्लस वाई, तो ये हो जाएगा F two of x naught y naught z naught आ जाएगा x naught z naught plus y naught. X naught है जीरो, why not है सॉरी जेड not है minus one plus y naught है वन, तो zero minus one plus one मतलब zero multiply by minus one ये हो गया zero, zero plus one one, और इसको एच से मल्टीप्लाई कर लो जीरो पॉइंट वन से तो आपके आज पास आ जाएगा जीरो पॉइंट वन। ठीक है। सिमिलरली आप के टू की वैल्यू निकाल लेना, निकाल लोगे ना,
Yes sir.
H into F F one क्या है, x naught plus h by two, y naught plus k one by two, z naught plus l one by two.
Yes sir. Yes sir.
तो h की वैल्यू क्या है, जीरो पॉइंट वन, तो zero point one divide by two ये आ जाएगा zero point zero five, plus करोगे x not, तो x not तो जीरो ही है, तो ये x naught plus h by two क्या बन गया, zero point zero five. Next y naught की वैल्यू आपके पास दी हुई है वन, प्लस के वन की वैल्यू आपने अभी निकाला है minus zero point one, divide by two करोगे तो आपके पास आ जाएगा zero point zero five, one minus zero point zero five जब करोगे जीरो जीरो फाइव तो आपके पास आएगा जीरो पॉइंट नाइन फाइव, करके देख लेना। Z not की वैल्यू है minus one, plus L one की वैल्यू जीरो पॉइंट वन निकली है, उसको डिवाइड बाई टू करोगे, z not के साथ ऐड करोगे तो फाइनली आपके पास आएगा minus zero point nine five. और एफ वन की वैल्यू क्या है, एफ वन की वैल्यू है वाई जेड प्लस एक्स, तो x की वैल्यू एफ वन में प्रेजेंटली x की वैल्यू क्या है zero point zero five, y की वैल्यू है zero point nine five, z की वैल्यू है minus zero point nine five. F one है आपके पास वाई जेड प्लस एक्स, तो y की वैल्यू है zero point nine five multiply by z minus zero point nine five plus x मतलब जीरो पॉइंट जीरो फाइव, तो ये आपको दे देगा ये क्वांटिटी, ठीक है। जो भी ये आएगी y z plus x, y z plus x, तो y zero point nine five, z minus zero point nine minus zero point nine five plus x is zero point zero five. ये क्वांटिटी जो भी देगा उसको जीरो पॉइंट वन मतलब h से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपके पास के टू आ जाएगा, ठीक है। सिमिलरली आपको एल टू निकालना है, यहाँ ध्यान रखना एफ वन का एफ वन जिसका वेरी जिन वेरिएबल्स का फंक्शन होगा same to same F two भी उन्हीं वेरिएबल्स का फंक्शन होगा। मतलब एफ वन ऑफ अगर zero point zero five, zero point zero nine five minus zero point nine five है, एफ टू भी सेम वही होगा zero point zero five, zero point nine five minus zero point nine five, क्योंकि दोनों सेम ही है, वेरिएबल्स सेम है दोनों के, एफ वन एफ टू के। तो केवल फंक्शन वेरिएबल है। फंक्शन एफ वन क्या है y z plus x, F two क्या है एक्स जेड प्लस वाई। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, एल टू में एफ टू है तो एक्स जेड प्लस वाई करेंगे, तो एक्स की वैल्यू यहाँ पे जीरो पॉइंट जीरो फाइव है, जेड की value minus zero point nine five है, प्लस वाई की वैल्यू जीरो पॉइंट नाइन फाइव है, तो उसको एच से मल्टीप्लाई करोगे तो एल टू निकल जाएगा। सिमिलरली के थ्री आप निकाल लोगे, के थ्री के फॉर्मूले में और एल थ्री के फॉर्मूले में क्या चेंज आता है, जहां के टू और के के टू और एल टू में के वन और एल वन दिया हुआ है, वहां पे आप क्या रिप्लेस कर दोगे के टू और एल टू।
बाकी सब सेम है। वैसे ही करना जैसा भी मैंने आपको बताया था सेम। फिर लास्ट में के फोर और एल फोर निकाल लेना। के फोर और एल फोर का फॉर्मूला क्या होगा, K four is equal to H into F one X naught plus H Y naught plus K three और Z naught plus L three. तो के नॉट और जेड not और एल थ्री की वैल्यू आप निकाल चुके हो, एल थ्री की वैल्यू, why not और वैल्यू आपको पता है, के थ्री की वैल्यू भी आप निकाल चुके हो, एक्स not और एच आपको पता है। इन सब का सम करके आपके पास ये ऑलरेडी मैं एक्सप्लेन कर चुका हूं अभी, ठीक है ना। तो x की वैल्यू इसमें क्या होगी जीरो पॉइंट वन, y की वैल्यू क्या आ गई zero point nine one three five, z की वैल्यू क्या आ गई minus zero point nine zero. तो nine zero nine zero plus x मतलब जीरो पॉइंट वन, तो आपके पास ये आया, इसको h से मल्टीप्लाई करो जीरो पॉइंट वन, finally answer आ गया। तो बहुत ही लंबा हो जाएगा वीडियो भी। तो K one K two K three K four आपको पता है किस तरीके से निकाल निकालना है और आपने निकाल लिया। अब क्या करोगे आप, k की वैल्यू निकालोगे। K is equal to क्या है one by six times of K one K two twice of K two plus twice of K three plus K four. Value K one K two K three K four की जो निकाली है जस्ट सब्सटीट्यूट करो, आपके पास k की वैल्यू आ जाएगी। L की वैल्यू भी सिमिलरली आप वैसे निकाल लेना, L equal to one by six times of L one plus twice of L two plus twice of L three plus L four. One by six L one L two L three L four की वैल्यू सब्सटीट्यूट करो, आ, फिर आपके पास L की वैल्यू भी आ जाएगी। जैसे ही K और L की वैल्यू आपकी आई, उसको y not और z not में ऐड करो तो आपके पास y one और z one आ जाएगा। यहां तक क्लियर है सभी को?
Yes sir.
Yes sir.
कोई एक सिंगल भी डाउट है तो पूछ लो, और ये पीडीएफ मैं आप लोगों को भेज दूंगा अभी जैसे ये सेशन एंड होता है, ठीक है, क्योंकि इसके बाद आपका मॉड्यूल भी फिनिश हो रहा है ये वाला। अब आपने y one और z one निकाल लिया, लेकिन आपको निकालना क्या था,
Y two Z two.
y two z two, मतलब y at x two और z at x two. x two की वैल्यू क्या है जीरो पॉइंट टू, तो y at zero point two और z at zero point two निकालना था। प्रेजेंटली आपने क्या निकाला है y one, मतलब y at x one z at x one, मतलब y at zero point one z at zero point one निकालना है। तो सेम अब नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, आपके पास x one y one और z one की वैल्यू आ गई। x one की वैल्यू क्या है, कैसे आएगी बताओ?
X naught plus H.
Very good. तो x not zero है, h zero point one है, तो x naught, x one, y one और z one की वैल्यू निकल गई। जो ऊपर तुमने अभी किया था एक्स वन, आपने k one, k two, k three, k four की वैल्यू निकाली थी, जहां जहां x naught, y naught, z naught था, जैसे मैं यहाँ दिखा दे रहा हूँ, यहाँ पे x naught, y naught, z naught था। अब अगर तुम्हें वाई टू निकालना है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, n equal to one substitute करते हो इन जनरल फॉर्मूला में, तो यहाँ पे x n, y n, z n की प्लेस पे आप क्या आ जाएगा, x one, y one, z one, मतलब x naught, y naught, z naught जो था उसको तुम क्या रिप्लेस कर दोगे, x one, y one, z one. यहाँ भी इन टर्म्स में भी जहां जहां x naught, y naught, z naught है वहां पे क्या करोगे, x one, y one, z one substitute कर दोगे, मतलब रिप्लेस कर दोगे हर जगह। ठीक है, तो तुम्हारे पास क्या बनेगा, वाई टू के लिए जो तुम k की वैल्यू और l की वैल्यू निकालना चाह रहे हो उनके फॉर्मूलेज। ठीक है, तो सेम सिमिलरली मैंने यहाँ यही किया है, देख लो, K one is equal to इस, इस टाइम पे के वन क्या होगा, h into F one of x one y one z one. पिछली बार क्या था, x naught y naught z naught, इस बार क्या x one y one z one. F one क्या है, वाई जेड प्लस एक्स, तो F one of x one y one z one क्या आ जाएगा, y one z one plus x one. तो वाई वन की वैल्यू को प्रोडक्ट करो जेड वन की वैल्यू के साथ जो अभी निकाली है आपने, प्लस उसको एक्स वन के साथ ऐड करोगे तो आपके पास के वन की वैल्यू क्या आएगी, minus zero point zero seven three. ठीक है, एल वन की वैल्यू क्या है, एच इंटू एफ टू, और एफ टू की वैल्यू क्या है, x y plus sorry x z plus y. तो एक्स जेड प्लस वाई के लिए ये एफ टू किसका फंक्शन है अभी, x one y one z one का, तो ये बन जाएगा आपके पास x one z one plus y one. तो एक्स वन को जेड वन के साथ प्रोडक्ट करो, प्लस करो वाई वन के साथ, होल को मल्टीप्लाई कर दो एच के साथ, तो आपके पास एल वन आ जाएगा। ठीक है, सिमिलरली आप के टू भी निकाल सकते हो। सॉल्यूशन पूरा का पूरा सामने है आपके पास, वीडियो थोड़ा लेंथी बन जाएगा इस वजह से इसको थोड़ा सा मैं स्किप कर रहा हूँ, आप पे छोड़ रहा हूँ। ठीक है, एफ वन एफ टू कहीं भी एक सिंगल डाउट है पॉइंट का भी तो पूछ लेना, पीडीएफ आपको दे दूंगा मैं। ठीक है, तो के टू निकाल लोगे, अब एल टू निकाल लोगे, के थ्री एल थ्री निकाल लोगे, के फोर एल फोर निकाल लोगे, ये बताओ पहले, पूछ रहा हूं मैं।
Yes sir. Sir actually हमारा वो F M S M class का लिंक आ गया है, मतलब वो स्टार्ट हो गया है।
Yes sir.
ओके ठीक है ठीक है, तो फिर मैं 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 थोड़ा जल्दी इसको इस, करता हूँ खत्म। तो के और के और एल की वैल्यू तुमने निकाल लिया, ठीक है। के और एल की वैल्यू निकलते ही तुम्हारे पास वाई टू और जेड टू की वैल्यू आ गई, क्योंकि वाई टू क्या है वाई वन प्लस के और जेड टू क्या है Z one plus K. Z one और वाई वन की वैल्यू आप निकाल चुके थे पहले, के और एल तुमने अभी निकाला है। वाई वन को के के साथ ऐड करो, जेड वन को एल के साथ ऐड करो, तो फाइनली तुम्हारे पास वाई टू और जेड टू आ जाएगा। यहां तक बात समझ आई सभी को?
Yes sir.
Yes sir.
तो आपका फाइनली जो ये साइमल्टेनियस इक्वेशन जो सॉल्व करते हो आप ऑर्डर First order equations के डिफरेंशियल इक्वेशन का, वो आज कंप्लीट हुआ है यूजिंग Runge Kutta Method, ठीक है।
Yes sir.
तो चलो फिर नेक्स्ट सेशन में मिलते हैं, नेक्स्ट क्लास आप अटेंड कर सकते हो अब।